नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे चैनल में। आज हम आपके साथ Jainism और Buddhism के ऊपर काफी इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस और फैक्ट्स जो है वो डिस्कस करने वाले हैं और ये जो टॉपिक है काफी इंपॉर्टेंट है हर एग्जाम के पर्सपेक्टिव से। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहला जो क्वेश्चन है वो है who was the twenty fourth Tirthankara of Jains. जो ट्वेंटी फोर्थ और कह सकते हैं लास्ट तीर्थंकारा थे जैन्स के, वो कौन थे? तो वो थे वर्धमान महावीर जी, यानी कि इसका फर्स्ट ऑप्शन जो है सही हो जाएगा। और ये जो है स्पिरिचुअल सक्सेसर थे ट्वेंटी थर्ड तीर्थंकारा पार्श्वनाथ जी के, यानी कि इसका जो ए ऑप्शन है वो सही है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, Mahavir was Kshatriya of Licchavis. Mahavir ji जो थे वो क्षत्रिय थे लिच्छविस ग्रुप के, जो कि पार्ट था किस संघ का? तो वो जो है पार्ट था वज्जी संघ का, यानी कि इसका सी ऑप्शन जो है सही हो जाएगा। आप साइड में देख सकते हैं यहाँ पे जो बिहार साइड के इधर पे जो एरिया दिख रहा है मेंशन्ड है, पाटलिपुत्र, वैशाली, काशी, उसी के बगल में है वज्जी। तो जो वज्जी संघ था उसी का ही ये पार्ट था। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, Mahavir gave teachings in which language. Mahavir ji जो थे उन्होंने टीचिंग्स किस लैंग्वेज में दी थी? तो उन्होंने जो टीचिंग दी थी वो दी थी प्राकृत लैंग्वेज में, जैसे कि जो प्राकृत मगध में बोली जाती थी उस समय उसे मगधी कहा जाता है। तो ये जो लैंग्वेज है ये आप ये साइड में देख सकते हैं, ये काफी जगह पे इंस्क्राइब्ड भी मिलेगी। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, the word Jainism comes from the term. जो वर्ड Jainism है वो किस टर्म से आया है? तो ये जो है जिन वर्ड से आया है, जिसका मतलब होता है कॉन्क्यूरर, यानी कि इसका फर्स्ट ऑप्शन जो है सही हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, the teachings of Mahavir were written and available at. जो टीचिंग्स है महावीर की वो रिटर्न है और अवेलेबल है कहाँ पर? तो ये जो है मिल जाएँगी वल्लभी में, जो कि है गुजरात पे स्थित, यानी कि इसका बी ऑप्शन जो है सही हो जाएगा। आप यहाँ पे साइड में देख सकते हैं ये जो मैप दिख रहा है ये मैत्रकास गुजरात एरिया में और भरूकच वहीं पर है वल्लभी। तो यहाँ पर जो है जो महावीर की जो टीचिंग्स थी उनके जो, जो रिटर्न फॉर्म में है वो यहाँ पे मिल जाएँगी। और आप यहाँ पे साइड में मैप में देख सकते हैं कि किस किस एरिया में चालुक्यास, पल्लवास जो है वो रूल करते थे। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, the rules made for Buddhist Sangha were written in. तो जो रूल्स थे बुद्धिस्ट संघ के वो किसमें लिखे गए थे? तो वो लिखे गए थे विनय पिटक में। और ये यानी कि इसका जो फर्स्ट ऑप्शन है ये सही हो जाएगा, ये पूरा Buddhism के ऊपर है, बुद्धिस्ट संघ के ऊपर है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, the monks and nuns formed monasteries called. तो मॉन्क्स एंड नन्स जो थे उन्होंने जो मोनेस्ट्री बनाई थी उसे क्या कहते हैं? तो उन्होंने जो मोनेस्ट्री बनाई थी उसे विहारस कहते हैं। तो जो वेदर चेंजेस होते थे, अलग-अलग जो सीजन्स आते थे, उसको देखते हुए कहीं ना कहीं इनको फिर बाद में ऐसा लगा कि जो है जो सॉलिड स्ट्रक्चर्स हैं उनकी रिक्वायरमेंट जो है कहीं ना कहीं ज़रूरी है। और फिर उसके बाद जो है ये मोनेस्ट्रीज डेवलप करी गई और इनको जो है विहारास कहा गया। आप साइड में जो है इसकी पिक देख सकते हैं।
नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, the ashrams developed by Brahmins were, जो आश्रम्स ब्राह्मण्स ने डेवलप किए थे वो क्या थे? तो वो थे ये जो A B C D E option दिख रहा है आपको, ये सारे ही सारे जो है आश्रम कहलाते थे। तो आश्रम मतलब ये एक तरह से जो प्रोसेस कहलाती थी जो कि ब्राह्मण्स के द्वारा डेवलप करी गई थी और इन्हें जो है फॉलो करने के लिए एक तरह से बोला जाता था। तो जो पहली प्रोसेस होती थी वो होती थी ब्रह्मचर्य, यानी कि स्टार्टिंग में जो यूथ हैं, एक तरह से यंग जो लोग रहते थे उन्हें बोला जाता था कि वो ब्रह्मचर्य फॉलो करें। Then उसके बाद जो है गृहस्थ यानी कि मैरी करके, फिर उसके बाद मेडिटेशन यानी कि वनप्रस्थ, वन में मेडिटेशन करें, वनप्रस्थ, then उसके बाद प्रोसेस आए, then उसके बाद संन्यास लिया जाए यानी कि जो ये अदर अदर थिंग्स हैं बहुत सारे जिनके प्रति जो है लोग एक तरह से मोह रखते हैं उनको जो है गिव अप कर दिया जाए। तो ये जो है चार प्रोसेस डेवलप करी गई थी ब्राह्मण्स के द्वारा और यही जो है आश्रम कहलाती थी। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, who was Buddha? Buddha कौन थे? तो वो जो है सिद्धार्थ और गौतम जी थे, यानी कि इसका जो सी ऑप्शन है वो, वो सही हो जाएगा, यानी कि इन्हें, इन्हीं का नाम जो है सिद्धार्थ था, यानी कि गौतम जी था। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, Buddha belong to which गण? बुद्धा जो थे वो किस गण से बिलोंग करते थे? तो वो जो है बिलोंग करते थे शाक्य गण से, यानी कि इसका बी ऑप्शन जो है सही हो जाएगा। और ये एक क्षत्रिय थे। और जो शाक्य गण है, जो शाक्य मोनास्ट्री है, जो रूल जो संघ है, ये जो फॉलो करते थे, वो यहाँ पे आप साइड में पिक्चर में देख सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, बुद्धिस्ट अटेन्ड एनलाइटनमेंट एट। बुद्धिस्ट ने जो है एनलाइटनमेंट कहाँ पे अटेन किया था? तो बुद्धा जो थे, बुद्धा जी हैं वो एक्चुअली में, उन्होंने अटेन किया था एनलाइटनमेंट कहाँ पे? बोध गया में, यानी कि इसका सी ऑप्शन जो है सही हो जाएगा, जो कि बिहार में पड़ता है। और वहीं पर है एक महाबोधि टेम्पल, काफी फेमस टेम्पल है, और ये भी जो है बोध गया बिहार में स्थित है। आप यहाँ पे साइड में जो है इसकी पिक देख सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, where did Buddha give his first teaching? तो बुद्धा जो थे उन्होंने फर्स्ट टीचिंग कहाँ पर दी? तो उन्होंने अपनी फर्स्ट टीचिंग दी थी सारनाथ में, यानी कि इसका ए ऑप्शन जो है सही हो जाएगा। और ये भी जो है दोस्तों स्थित है बिहार में। तो जब बुद्धा जी ने एनलाइटनमेंट अटेन कर लिया, then उसके बाद जो है वो टीचिंग्स दिया करते थे कि क्या सही है क्या नहीं है सही, और अहिंसा फॉलो करना चाहिए। और उनके बहुत कुछ जो है चार से पांच जो है ऐसे कुछ टीचिंग्स के इंपॉर्टेंट रूल्स थे जो कि वो जो है अपनी टीचिंग्स में अपने जो शिष्य होते थे उनको वो प्रोवाइड करते थे कि क्या-क्या चीजें फॉलो करनी चाहिए। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, Buddha gave his teachings in which language? Buddha जो थे उन्होंने अपनी टीचिंग किस लैंग्वेज में दी थी? तो वो जो है उन्होंने प्राकृत लैंग्वेज में ही टीचिंग्स दी थी, यानी कि इसका सी ऑप्शन जो है सही हो जाएगा।
नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, what does Upanishad mean? उपनिषद जो है उसका मतलब क्या है? तो उपनिषद जो है एक तरह से दोस्तों उसमें उप जो है उसका मतलब है नियर, नी, और जो इसमें नी है उसका मतलब है डाउन, और शद मीन्स है सिट। तो मतलब एक तरह से अप्रोच करके जो है करते हुए पास बैठकर जो है जो शिक्षा से रिलेटेड जो है इसको जो है रिलेट किया जाता है, यानी कि इसका फर्स्ट ऑप्शन जो है सही हो जाएगा। और जो स्वामी थे वो ऑफन कहा करते थे, ज्यादातर जो है यही कहा करते थे कि गॉड के साथ रहना जो है वो ट्रू education है, और वो इस तरह से अपनी टीचिंग्स जो है जो उनके शिष्य होते थे उनको दिया करते थे। और ये जो है जो उपनिषद है वो कंटेन करता है हाईएस्ट स्पिरिचुअल और मॉरल ट्रूथ्स जो है उनको ये एक तरह से कहीं ना कहीं कवर करता है सारे फैक्ट्स को, जो कि जो है डेली लाइफ में कहीं ना कहीं प्रैक्टिस करना चाहिए ऐसा बताया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, who was considered great women thinker? तो ग्रेट वुमेन थिंकर कौन कंसिडर करी जाती थी उस समय? तो वो थी गार्गी। और तो इसका जो बी ऑप्शन है वो सही हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, who among the following became a great thinker from lower class community? तो कौन थे जो कि लोअर क्लास कम्युनिटी यानी कि जनरली उस समय में जो पुअर पीपल या लोअर कास्ट के जो लोग होते थे उन्हें जो है शिक्षा नहीं दी जाती थी, पर फिर भी जो है शिक्षा उन्होंने ग्रहण करके एक ग्रेट थिंकर जो है वो बने। तो वो कौन है ऐसे व्यक्ति? वो है सत्यकाम जबला जी। और वो जो है ग्रेट थिंकर बने क्योंकि उन्हें गौतम जी ने एज अ स्टूडेंट एक्सेप्ट कर लिया था, उनने शिक्षा प्रोवाइड करी थी। तो इसका ए ऑप्शन जो है सही हो जाएगा। ये काफी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, who prepared grammar for Sanskrit? Grammar जो है संस्कृत के लिए किसने बनाई थी? तो वो बनाई थी पाणिनि ने, यानी कि इसका बी ऑप्शन जो है सही हो जाएगा। और वो जो है अरेंज करते थे कॉन्सोनेंट्स और वॉवेल्स को स्पेशल ऑर्डर में। तो उन्होंने एक तरह से जो है जो कॉन्सोनेंट्स हैं वॉवेल्स हैं उन्हें स्पेशल ऑर्डर में अरेंज किया था और जो संस्कृत के लिए ग्रामर है उसे प्रिपेयर किया था, यानी कि इसका बी ऑप्शन जो है सही हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, द वर्ड संघ मीन्स, संघ का मतलब क्या है? तो इसका मतलब है दोस्तों ऑर्गेनाइजेशन या एसोसिएशन, जो कि उस समय लोग जो है फॉर्म करते थे। जैसे कि गण होता था जिसमें कि जो ऐसा भी होता था कि रूलर्स जो होते थे, इवन किंग्स जो होते थे वो उस गण के जो है पार्ट होते थे। तो वहीं पर ये जो गण में जो ये राजा हुआ करते थे, अलग-अलग लोग हुआ करते थे, वो लोग जो है ऐसे एसोसिएशंस बनाते थे डिस्कशन के लिए कि क्या-क्या चीजें जो हैं वो राज्य के लिए सही है क्या नहीं है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, in Buddhist Sangha who were required to take permission before joining. तो बुद्धिस्ट संघ जो है बनाया गया था बुद्ध जी के द्वारा, उन्होंने जो है एक तरह से टीचिंग के लिए एक बुद्धिस्ट संघ बनाया था। तो उसमें जो है अब अगर किसी को जो है ज्वाइन करना होता तो उसके लिए परमिशन लेनी होती थी। तो जो वुमेन है, चिल्ड्रन है, उन दोनों को ही परमिशन लेनी होती थी। बट जो मेन है वो जो है बिना किसी परमिशन के उसको ज्वाइन कर सकते थे। जनरली जैसे चिल्ड्रंस हुए उन्हें अपने एल्डर्स की परमिशन लेनी पड़ती थी और वुमेन्स जो है उन्हें भी अपने एल्डर्स जो होते थे और उनकी जो फैमिली मेंबर्स होते थे उनकी परमिशन लेनी थी एंड then उसके बाद जो है वो बुद्धिस्ट संघ जो है वो ज्वाइन कर सकते थे। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, when was Buddha born? Buddha ji जो है वो कब बॉर्न हुए थे? तो वो थे 2500 इयर्स एगो लगभग जो है ये बॉर्न हुए थे, यानी कि इसका जो सी ऑप्शन है वो सही हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, Digha Nikaya book is related to. जो दीघ निकाया बुक है वो किससे रिलेटेड है? तो ये जो है दोस्तों रिलेटेड है Buddhism से। आप यहाँ पे साइड में देख सकते हैं जो सुतास हैं इसमें दीघ निकाया में, वो जो है एक तरह से लॉन्ग डिस्कोर्सेस हैं बुद्धा के, यानी कि इसका ए ऑप्शन जो है सही है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, Ajatasattu sent which minister to Buddha before attacking Vajjis. तो अजातशत्रु जो थे, जो कि एक पावरफुल रूलर्स ये किंग में गिने जाते हैं मगध के, तो उन्होंने जो है आक्रमण करने के पहले, वज्जीस पे आक्रमण करने के पहले पहले जो है सोचा था कि बुद्ध जी से जो है एक तरह से सलाह ले ली जाए। तो आ, उन्होंने उसके लिए एक मिनिस्टर को भेजा था। तो वो जो मिनिस्टर थे वो थे वसकारा, यानी कि इसका फर्स्ट ऑप्शन जो है सही हो जाएगा। एंड then उसके बाद जो है इन्होंने कुछ रूल्स डिसाइड किए कि क्या क्या जो है वज्जी के लोग जो है वो रूल को फॉलो करेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, who is the founder of Buddhism? Buddhism के जो फाउंडर है वो कौन है? तो वो है दोस्तों सिद्धार्थ और गौतम जी। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, when was Mahavir born? Mahavir ji जो है वो कब बॉर्न हुए थे? तो वो हुए थे बॉर्न दोस्तों 2500 इयर्स एगो, लगभग 2500 साल पहले जो है ये बॉर्न हुए थे, यानी कि इसका सी ऑप्शन जो है सही हो जाएगा। तो महावीर जी जो हो या फिर हो बुद्ध जी, ये दोनों ही 2500 इयर्स एगो लगभग उसके पहले जो है ये बॉर्न हुए थे। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, in order to give teachings Mahavir and Buddha formed. तो टीचिंग्स देने के लिए महावीर और बुद्ध जी जो है उन्होंने क्या फॉर्म किया था? तो उन्होंने जो है फॉर्म किया था संघ, जिसके की अंतर्गत ये जो है टीचिंग देते थे। जैसे कि अभी हमने इससे पहले आपके सामने एक क्वेश्चन भी डिस्कस किया था बुद्ध संघ का, तो उसमें भी जो है अगर किसी को ज्वाइन करना होता था उसके लिए रूल्स फॉलो करने होते थे। तो इसी के साथ दोस्तों हम इस सीरीज को यहीं पर कंप्लीट करते हैं। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया तो प्लीज लाइक शेयर सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।